महाराज के राजिपार्ण श्री विद्याशागर्ण राओ जी बुख मंत्री श्री देवेंद्र पंडवीश जी श्री नयन साजी श्री श्री पृतास कुईटका जी अन्य गर्मानत दियोग देवियोर्श जी आज मकर संक्रांती का पर्व है उत्तरान का पर्व है ओंगल का पर्व है और नार्थ इस्तन स्टेट्स में बीभू का पर्व सेलिब्रेट करते हैं इस औसर पर यहां पर सभी उफस्तित बहनों भाईयों और देश में विदेश में रहने वाले सभी भार्थियों को मैं अपनी शुरु कामनाएं और बढ़ाई अर्पित करता हूँ आज जब मैं इस परिसर में प्रवेज किया तो बहुत कुछ मेरे पुरानी स्मृतियां ताजा होगी ठीक एक बर्स पहले दिसम्वर का हंतिम सब्ता उसमें मेरा यहां आना हुआ था और सचमुच में उसके पहले आदर्णिय माताजी से मेरे पून पर पात हुई थी उन दिनों मैं बिहार का राचपाल था और उन्होंने बड़े आत्मिय भाव से मुझे नमंतरत किया और कहा कि आपका पगोड़ा में स्वागत है आप आएंगे आप सब को बहुत अच्छा में एक वो भाव लेकर कि जब मैं यहां पर आया पहले पगोड़ा आया यहां काप्रमर किया उसके पश्याद जब यहां आने पर जानकारी मिली कि माताजी अस्वस्त है आस्पेटलाइजड है तो नेक्स डे हम उनसे मिलने का प्रोग्राम इसलिए बनाया रहा है को को मैंने सोचा कि जिसके आकरे पर जिसके नमंतरां पर मैं यहां तक आया और इससे ना मिल सकूँ उसके दरसन ना कर सकूँ ति मेरे लिए भी एक मन में अगले दिन जब मैं गया हॉस्पिटल में उनके परिवार के सबी लोग थे वो आधानी माताजी बिलकुल अच्छे तवस्ता में थी लेकिन जब मैं गया तो स्वावाविक है परणाम करते भी बताया गया उनको कि विहार के राजजपाल आये है कुछ आखे खुली और उसी को मैं मानता हूँ कि शायद वो एक संभी दिना उनके हिर्दय में रही होगी कि जिसको हमने आमंत्वित किया था आज वो हमारे सामने है मुझे भी बहुत ही जिसको कहते हैं हिर्दय दिर्वित होता है उनके नमंत्रन को सुईकार करते हुए उनकी इस नती को नमन करते हुए आज मैं पुना हाँ आप सब के साथ में यहां पर खड़ा हूँ हम सब लोग जानते हैं कि यह जो इस्थल है वो अध्यात्म से जुड़ा हुआ इस्थल है लगबग पंद्रे सोले बर्स पहले मुझे विपस्टना पंद्धती से जुड़ने का आउसर में नहीं था इसलिए इस विपस्टना पंद्धता में आकर मुझे आज अतियंत प्रशन्नता हो रही है सैया जी को पाखिन विपस्टना चार सतनाराण को इनका जी और आधरनी माता जी को उस्टता सुमन अर्पित करके मुझे आज के दिन इन विप्भूतियों के प्रति सम्मान व्यक्त करने का सुवसर मिला है आज इस उसर पर धम्माले का सिलानियास करके भी मुझे प्रशन्नता हुई है महारास्ट अने पिसे इस्ताम और उपलप्तिनों के लिए जाना जाता है लेकिन इस राज्य को समसे अधिक प्रसिद्धी यहाँ पर विक्सित अत्यात और आस्था से जुड़ी परंपराओं से मिलती है पूरी दुनिया के परियटकों को आकरसित करने वाली भगवान बुद्ध के इतिशास से जुड़ी अजन्ता की गुफा है इसका साक्षात उदाहरन है इन गुफाओं के चित्रों और पत्थर पर केरी गई मूटियां मूटियों में बोधी तत्व बोधी सत्व करणा अवदार के रूप में दिखाई देते सबके प्रदी करणा का भाव रखना ही गुद्ध की सिख्षा का सार है मानो समाज के लिए इसा से करुणा की और जाने की जरूरत आज और भी अधिक हो गई इसलिए भगवाद बोधी के आदर्सों को लोगों तक पहुचाना भी उत्रा ही जरूरी हो गया है विपस्टना पद्धती के द्वारा इन आदर्शों को लोगों तक पहुचाने में मदद मिन दे भारत की प्राचीन पाली भासा में विपस्टना का अर्थ है आत्मदर्शन यह बुद्ध की सिक्षा का शार है यह उस सत्ध का यथा बूद्ध ज्यान दर्शन है जिसका वए जीवन परियंत उपदेश देते हैं विपस्टना साजना के द्वारा स्वयम भगवान बुद्ध ने इसी सत्ध की प्राप्ति की थी आज की भागदोर्ण और तनावगरी जिन्दगी में इस पद्धती की प्रासंगेक्ता और भी बढ़ गई है विपस्टना के अभ्यास से एक आकलता बढ़ते हैं विपस्टना का अभ्यास करते हुए एक विद्यार्थी अपने अध्यायन और परिक्षा परणाम में सुभ प्राप्त कर सकता है एक अधिकारी अधिक प्रभावी ठंसे काम कर सकता है एक खिलारी बेहतर प्रदर्शन कर सकता है ऐसे अनेक उदारण दिये जा सकते हैं सरीर मन और अध्यात सभी इस तरों पर विपस्टना का अच्छा प्रभाव करता है इसलिए विपस्टना पद्ध जी द्वारा स्थाफित, धम्मिगीरी विपस्ना केंद्र, नागपूर में Dragon Palace Temple का विपस्ना ध्यान केंद्र और यहां विश्व के सबसे बड़े पगोडा में बनाए ध्यान केंद्र विपस्ना पदती के प्रसार में अपना योगदान दे रहे है। यह सभी केंद्र बड़ी संख्या में बिपास्टना के केंद्रों में किवर महाराष्टी नहीं बलकि देश-विदेश से बड़ी संख्या में लोग आते हैं ऐसा मुझे बताया मुझे यह भी जानकारी मिली कि सन 1972 में बिनोवा भावा के कहने पर स्री सत्त नारायन गोईनका जी ने इस पूलों में बच्चों को विपस्णा पत्ति की सिख्छा देना सुरू किया था उसके बाद 1975 में जेलों में अपरादियों को भी साधना सिखाना सुरू किया गया बच्वान बुद्ध की सिख्चा से अंगली माल और चंड असूप के हिर्दय परिवर्तन की परापरा को आज की योग में इस फांडेशन द्वारा जेलों में अपरादियों को विपस्णा पत्ति की सिख्चा देकर और आगे बढ़ाया जा रहा है मुझे यह जानकर कुसी हुई कि महारास्ट में राजसरकार ने अपने अधिकारियों और करमशारियों को भी विपस्णा पत्ति सीख्चने के लिए बिसेश सुविधाय उपलब्द कराई है अन राज्यों द्वारा भी ऐसी पहल की गई है भगवान बुद्ध के संदेश को विपस्णा पत्ति के जरिये आगे बढ़ा कर इस फाउंडेशन के लोग आज के माहुल में एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और आप सब के प्रियासों से बहुत से लोगों के जीवन में बदलाव आ रहा है आदरनी सतनारायन गोहन का जी से भी मेरी भेंट हुई थी और लगभग दस या पंदेश मिनट का एक साक्षा था उन देनों में संसद में राज सवा का सदस था दिल्ली की बात है और एक वन डेज सिवर जो लगता है उसी में मैं भी गया था तो यह अलग से चर्चा हुई उनकी जो मैंने चिंता देखी थी जब उन्होंने कहा कि सामाजिक छेत्र में आम जन्ता के छेत्र में जो लोग काम करते हैं उनका संकेत राजनेतिक छेत्र की तरफ था जो लोग काम करते हैं वो तमाम लोगों से मिलना जुलना तमाम लोगों की बातों को सुनना, अच्छी बाते सुनना, पूरी बाते सुनना, सब प्रकार की उनको सुनना पड़ता है। और इसलिए उनका आग्रे था कि समाज छेत्र में जो पब्लिक फील्ड में लोग काम करते हैं, वो यदि विबसना की पत्ति को अपनाएंगे, तो उनको सुक, शान्ती और जिस प्रकार की समस्याओं का समाधान एक वो अच्छे ढंग से कर सकते हैं, वो करने में सायक हुआ है। इस प्रकार की कुछ चर्चाएं होई थी, मुझे नहीं पता था कि शायद उनके साथ में वो मेरी चर्चा पहली थी और आखरी थी। लेकिन आज भी वो इस प्रतिया मुझे ताजी हैं कि शंबोता यही दिन थे, सर्दियों के दिन और हम लोग भूप में बैठे हुए थे। बहुत सारे वो सादकों के प्रस्णों का उंतर देने के पूर्व सायंकाल चार बजे का समय था। उसके पूर्व लगबग तीन बजे होगा, तीन सारे तीन बजे। उस समय एक मेरी 10-12 मिनिट की संग्चिफ्ट भेंट हुई थी। मैं अपने को 25 साली समझता हूँ कि विपस्णा चार आदर्णी गोहिनका जी का मुझे सानेत ब्राप्त हुआ है। मैं समझता हूँ कि विपस्णा पद्धती के प्रयासों से पूरी मानवता को लाब बेंता है। इस फाउंडेशन को इन कल्यान कारियों देशियों में समझता बिले। ये मेरी मार्दुक शुब कामना है। धन्वाद जैएत।